सबके जीवन में ऐसा प्रसंग अवश्चे आता है कि सत्य कहने का निश्चे होता है रिदे में किन्तु मुख से सत्य निकल नहीं पाता है कोई भए मन को घेर लेता है किसी घटना अथ्वा प्रसंग के बारे में बात करना या फिर स्वयम से कोई भूल हो जाए उसके बारे में कुछ बोलना क्या ये सकते है नहीं ये तो केवल तत्य है अर्ठात जैसा हुआ था वैसा केवल बोल देना समाने सी बात है किन्तु कभी कभी उस तत्य को बोलते हुए भी भय लगता है कदाचित किसी दूसरे की भावनाओं का विचार आता है मन्त दूसरे को दुख होगा ये भय भी शब्दों को रोकता है तो ये सत्य क्या है क्या हमने कभी विचार किया है जब है रहते होए भी कोई तथ्य बोलता है तो वो सत्य कहलाता है वास्तव में सत्य कुछ और नहीं केवल निर्भयता का दूसरा नाम है और निर्भय होने का कोई समय नहीं होता क्योंकि निर्भयता आत्मा का स्वभाव है अर्थात क्या प्रते एक्षण सत्य बोलने का अक्षण नहीं होता स्वहम विचार कीजिए